हे गाइस, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल।
सो गाइस, Paisabazaar डॉट कॉम ने अपना एक नया क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है जिसका नाम है स्टेप अप क्रेडिट कार्ड। ये कार्ड केवल वो अपने उन कस्टमर को दे रही है जिनका सिविल स्कोर घटिया है, यानी 600 से नीचे जिनका भी सिविल स्कोर होगा वो इस क्रेडिट कार्ड को ले सकता है। पैसा बाजार डॉट कॉम ये क्रेडिट कार्ड क्यों लेकर आई है? वो इसलिए लेकर आई है कि भाई अगर आपका सिविल स्कोर घटिया है फिर आप अपना क्रेडिट कार्ड बनाने के बाद में सिविल स्कोर बढ़ा सकते हैं क्रेडिट कार्ड का, तो आपका जो सिविल स्कोर है ऑटोमेटिकली बढ़ता चला जाएगा। इस कार्ड के ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी, मैंने आपको बताया था डिटेल में इस क्रेडिट कार्ड के बारे में कि भाई पैसा बाजार ने अपना एक नया क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। उस वीडियो के अंदर मेरे पास काफ़ी कॉमेंट्स ऐसे आ रहे थे जिसके अंदर मुझे बोल रहे थे कि भाई हमें कंप्लीट स्टेप बता दीजिए कि हम इस क्रेडिट कार्ड को कैसे बना सकते हैं और कैसे ये कार्ड हमें मिलेगा, वर्चुअल क्रेडिट कार्ड कैसा होता है। तो गाइस आज की वीडियो में आपको यहाँ पर मैं कंप्लीट स्टेप बताने वाला हूँ कैसे आप पैसा बाजार डॉट कॉम से Paisabazaar step up credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं, complete step by step. Video skip बिल्कुल मत करना क्योंकि मैं आपको यहाँ पर कंप्लीट स्टेप बताने वाला हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, भाई मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए आज देखते हैं कैसे अप्लाई करते हैं पैसा बाजार डॉट कॉम से स्टेप अप क्रेडिट कार्ड। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, पैसा बाजार डॉट कॉम ने हाल ही में जो नया क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है जिसका नाम है स्टेप अप क्रेडिट कार्ड। अगर आप वो लेना चाहते हैं, आज इस वीडियो के अंदर आप देखेंगे कंप्लीट स्टेप कैसे आप इस कार्ड को बनवा सकते हैं। पिछली वीडियो में मैंने आपको डिटेल में बताया था इस क्रेडिट कार्ड के बारे में, क्या है क्रेडिट कार्ड और किसको ये मिलने वाला है। अगर आप एक नए कस्टमर है, आपको नहीं पता तो गाइज मैं आपको बता दूं, अगर आपका सिविल स्कोर बिल्कुल घटिया है, आप का सिविल स्कोर खराब हो चुका है, अपने सिविल स्कोर आप बढ़ाना चाहते हैं तो भाई आप बनवा सकते हैं पैसा बाजार डॉट कॉम से Paisabazaar step up credit card. अगर आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाता है तो गाइज आप जब इसका रिपेमेंट टाइम से करेंगे तो आपका सिविल स्कोर इंक्रीज होता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, क्योंकि पैसा बाजार डॉट कॉम भी सिर्फ ये कार्ड अपने उन कस्टमर को दे रही है जिनका सिविल स्कोर खराब है। ठीक है, तो गाइस चलिए आपने क्या करना होगा, अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को बनवाना चाहते हैं सिंपली आपको पैसा बाजार डॉट कॉम एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी प्ले स्टोर से। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आपने इसको ओपन कर लेनी होगी। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको इसके अंदर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा आपके मोबाइल नंबर से। मैंने पहले से कर रखा है तो चलिए मैं इसके अंदर लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद गाइज आपको ये क्रेडिट कार्ड कहाँ पर दिखाई देने वाला है, या तो आपको ऑफर मिल जाएगा जब आप यहाँ पर फ्री में अपना सिविल स्कोर चेक करेंगे, इंस्टेंटली आपको ऑफर करेगा अगर आपका सिविल स्कोर घटिया होगा। अगर आपका सिविल स्कोर घटिया नहीं है तो आप अपनी एलिजिबिलिटी भी यहाँ पर चेक कर सकते हैं इस कार्ड के लिए। अगर आप क्रेडिट कार्ड बनाना चाहते हैं, चेक एलिजिबिलिटी पर आपने क्लिक करना होगा। क्रेडिट कार्ड में जाने के बाद यहाँ पर आपको कुछ डिटेल फिल करनी होगी, सबमिट डिटेल पर क्लिक करना होगा। अगर आप एलिजिबल होंगे इस कार्ड के लिए तो आपको इंस्टेंटली ये ऑफर कर देगा। ठीक है, डिटेल में अगर आपको बताऊं गाइज, ये जो क्रेडिट कार्ड है आपको केवल और केवल एफडी के अगेंस्ट मिल सकता है। अगर आप एक फिक्स डिपॉजिट कराते हैं पैसा बाजार डॉट कॉम में जाकर तो आपको एक क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा, क्योंकि आपका सिबिल स्कोर खराब हो चुका है तो भाई आपको एफडी के अगेंस्ट पैसा बाजार जो है क्रेडिट कार्ड ऑफर कर रहा है, ठीक है। मैं आपको इसके कंप्लीट स्टेप बताने वाला हूँ, डिटेल मैंने आपको पिछले वीडियो के अंदर बता दिया, ठीक है। तो गाइस अगर आपका सिबिल स्कोर घटिया नहीं है फिर आपको यहाँ पर अपनी एलिजिबिलिटी चेक करनी होगी इस कार्ड के लिए। चेक एलिजिबिलिटी पर आपने क्लिक करना होगा, उसके बाद आपको एक फॉर्म दिखाई देगा जिसको आपको फिल करना होगा ये क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने के लिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर आपका फुल नाम डालना है जो आपके पैन कार्ड के अंदर हो, उसके बाद आपका ईमेल एड्रेस, नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ अपना डालना होगा, आपका पैन कार्ड नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा और आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना होगा। वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना है जो आपके आधार कार्ड से लिंक हो, क्योंकि आपको यहाँ पर आधार कार्ड से ई के वाई सी करनी होगी। कैसे करनी है ई के वाई सी मैं आपको आगे बताऊँगा, वीडियो की बिल्कुल मत करना। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगी, वो ओ टी पी आपको यहाँ पर डाल देनी है और उसके बाद आपने इसको कंटिन्यू करना होगा। कंटिन्यू करने के बाद गाइस नेक्स्ट स्टेप के अंदर यहाँ पर ये बोलेगी भाई अब आपको यहाँ पर डिजिटल केवाईसी वेरिफिकेशन करनी होगी, जिसके लिए आपको जो है आपके आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है। आपके आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर लिंक होना इसलिए जरूरी है क्योंकि आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आती है, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डालना होती है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा, गो टू UIDAI की वेबसाइट पर जाना होगा, आपका आधार कार्ड नंबर वहाँ पर डालना होगा, फिर आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको वहाँ पर डालनी होगी। एक चार नंबर का आपको पासवर्ड बनाना होगा अपनी जिप फाइल का, उसके बाद आपकी ऑफलाइन केवाईसी होगी। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आपने करना है। आप जैसे UIDAI की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, आपको यहाँ पर आप अपना जो आधार कार्ड का नंबर है वो डालना होगा, कैप्चर कोड डालना होगा, सेंड ओटीपी पर आपने क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके पास एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको डालनी है और आपकी जो जिप फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी। उसके बाद आपको अटैच फाइल पर क्लिक करना होगा, जो जिप फाइल आपको मिली है वो फाइल आपको डालनी होगी, जो पासवर्ड आपने बनाया वो पासवर्ड आपको यहाँ पर डालना होगा, अपलोड पर क्लिक करना होगा। जैसे आप अपलोड पर क्लिक करेंगे तो गाइस आप देख सकते हैं केवाईसी वेरिफिकेशन मेरी सक्सेसफुली यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। उसके बाद गाइस आपकी जो डिटेल है आपके आधार कार्ड के अंदर आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका कंप्लीट एड्रेस ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर ये बोले भाई आपका ये जो एड्रेस है इस एड्रेस पर हम आपका जो फिजिकल क्रेडिट कार्ड है वो भेजेंगे। सिंपली आपको टर्म्स एंड कंडीशन को इसकी एक्सेप्ट करना होगा, प्रोसीड आपने इसको कर देना होगा, ठीक है। जैसे ही आप इसको प्रोसीड करेंगे, प्रोसीड करने के बाद नेक्स्ट स्टेप के अंदर आपको नॉमिनी डिटेल यहाँ पर देनी होगी। नॉमिनी डिटेल आपकी इसलिए यहाँ पर मांग रहा है क्योंकि आप यहाँ पर जो एफडी कराएंगे, बाय चांस अगर आपको कुछ हो जाता है फिर आपकी जो एफडी की रकम है, जो पैसे आपके, वो आपके नॉमिनी को दे दी जाएंगे। नॉमिनी डिटेल में आपको यहाँ पर सबसे पहले आपने नॉमिनी का नाम डालना है। आप किसी को भी नॉमिनी बना सकते हैं, अपने फादर, मदर, अपनी वाइफ, अपने ब्रदर, अपने सिस्टर, किसी को भी नॉमिनी बना सकते हैं, अपने बच्चों को, ठीक है। उनका नाम आपको यहाँ पर डालना होगा, रिलेशन क्या है वो चूज करना होगा, उनका डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर डालना होगा और आपने कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा।
जैसे कंटिन्यू पर आप क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको दिखाई देगी एफडी डिटेल, यानी फिक्स डिपॉजिट जो आप कराएंगे उस पर कितना इंटरेस्ट आपको मिलेगा। यहाँ पर तो बोलेंगे भाई साढ़े छः परसेंट इंटरेस्ट हम आपको देंगे, एक साल के लिए आपका ये फिक्स डिपॉजिट होने वाला है। आप यहाँ पर कम से कम बारह हज़ार रुपये का फिक्स डिपॉजिट कर सकते हैं और मैक्सिमम आप यहाँ पर जो है साठ हज़ार रुपये का फिक्स डिपॉजिट कर सकते हैं। गाइज अगर आप यहाँ पर साठ हज़ार रुपये का फिक्स डिपॉजिट कराते हैं तो आपकी क्रेडिट कार्ड की लिमिट मिलेगी आपको पचास हज़ार रुपये। अगर आप चौबीस हज़ार रुपये का फिक्स डिपॉजिट कराते हैं तो आपको क्रेडिट कार्ड की लिमिट मिलेगी बीस हज़ार रुपये। अगर आप बारह हज़ार रुपये की एफडी कराते हैं तो आपकी क्रेडिट कार्ड की लिमिट होगी दस हज़ार रुपये। आप यहाँ पर चाहे छोटी बारह हज़ार रुपये की एफडी करा लीजिए, चाहे आप यहाँ पर बड़ी साठ हज़ार रुपये की एफडी करा लीजिए, लेकिन आपको यहाँ पर जो क्रेडिट कार्ड मिलेगा जब आप उसका टाइम से रिपेमेंट करेंगे तो आपका जो सिविल स्कोर है वो बढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर पैसा बाजार डॉट कॉम आपको इसीलिए इस क्रेडिट कार्ड के लिए ऑफर कर रहा है कि भाई आप जो है एक छोटा एफडी कराकर उसके अगेंस्ट एक क्रेडिट कार्ड बनवा लीजिए जो हम आपको देंगे इंस्टेंटली, ठीक है। इंस्टेंटली आपको वर्चुअल कार्ड मिलेगा। जैसे आप इसको प्रोसीड करेंगे, नेक्स्ट स्टेप के अंदर आपको सिंपली अपनी बैंक की डिटेल देनी होगी जिस बैंक से आप पेमेंट करेंगे, ठीक है। जैसे आप बैंक डिटेल यहाँ पर डालेंगे आपकी बैंक डिटेल वेरीफाई हो जाएगी, आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। जो लास्ट स्टेप है इसका, पेमेंट सक्सेसफुली होते ही आपका एफडी जो है वो एक्टिवेट हो जाएगी और आपको यहाँ पर ही क्रेडिट कार्ड इंस्टेंटली दे दिया जाएगा। सिंपली आपको एक पासवर्ड बनाना होगा और पासवर्ड बनाने के बाद में आपका वर्चुअल कार्ड आपको मिल जाएगा। फिजिकल जो क्रेडिट कार्ड है आपके घर पे तकरीबन चार से पाँच दिन के अंदर आपको मिल जाएगा उस एड्रेस पर जो आपने आधार कार्ड के अंदर दिया है, ठीक है। तो गाइज अभी मैंने यहाँ पर दो स्टेप कंप्लीट कर लिया है। तीसरा स्टेप है एफडी का, यानी आपको यहाँ पर जो एफडी करनी है वो चूज करनी है, चाहे आप यहाँ पर साठ हज़ार रुपये की एफडी कर लीजिए, चाहे चौबीस हज़ार की, चाहे बारह हज़ार रुपये की, ठीक है। सिंपली आपने चूज करनी है जो सी भी एफडी आप लेना चाहते हैं, प्रोसीड करना है और, और जो इसका लास्ट स्टेप है इसके अंदर आपको पेमेंट करना होगा। पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पर जो है अपना बैंक अकाउंट का आईएफएससी कोड डालना है, अकाउंट नंबर डालना है दो बार, पे नाउ पर आपने क्लिक करना होगा। जितने रुपए की आप एफडी करा रही हैं वो पेमेंट आपका सक्सेसफुली हो जाएगा इस बैंक के जरिए जो आप यहाँ पर देने वाले हैं। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है, जो भी बैंक अकाउंट डिटेल आप यहाँ पर दे, जितने रुपए की आप एफडी करा रही हैं उस टाइम पर आपके बैंक अकाउंट के अंदर उतने पैसे होने चाहिए। आप यहाँ पर अपने बैंक की नेट बैंकिंग और यूपीआई के द्वारा फिक्स डिपॉजिट का जो पेमेंट है वो कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होगा गाइस, देखिए मैं इसको यहीं पर छोड़ रहा हूँ क्योंकि मुझे जो है ये क्रेडिट कार्ड नहीं चाहिए, मेरे पास ऑलरेडी क्रेडिट कार्ड है। मैंने आपको तकरीबन पिचानवे परसेंट बता दिया कैसे आपको इस क्रेडिट कार्ड को लेना है। ये लास्ट स्टेप है पेमेंट का। जैसे ही आप इस पेमेंट को सक्सेसफुली कर देंगे उसके बाद क्या होगा, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे आप लास्ट स्टेप को कंप्लीट कर देंगे उसके बाद आपको अकाउंट सेटअप करना होगा, जिसके अंदर आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना होगा। जैसे आप पासवर्ड क्रिएट करते हैं तो आपका जो वर्चुअल कार्ड है वो आपको इंस्टेंटली मिल जाएगा। यानी आपने मान लीजिए साठ हज़ार रुपये की एफडी कराई, पचास हज़ार रुपये क्रेडिट कार्ड आपको मिल गया, तो आपका वर्चुअल क्रेडिट कार्ड ऑटोमेटिकली आपको वहां पर दिखाई देने लग जाएगा, जिसकी लिमिट पचास हज़ार रुपये होने वाली है। एक बार एक्टिवेट होने में इसको थोड़ा टाइम लग सकता है, एक या दो दिन का, ठीक है। लेकिन जब आपका एक्टिवेट हो जाए क्रेडिट कार्ड उसको आप यूज़ कर सकते हैं कहीं पर भी।
उसके बाद जो उसका लास्ट स्टेप है उसके अंदर आपका जो फिक्स डिपॉजिट है ये कंफर्म हो जाएगा और आपका जो फिजिकल क्रेडिट कार्ड है वो आपके घर पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद आपको अपना पिन सेटअप करना होगा, यानी आपको अपने क्रेडिट कार्ड का एक पिन बनाना होगा। पिन बनाने के बाद ही आपका क्रेडिट कार्ड एक्टिवेट हो जाएगा। बस आपको यहाँ पर यह करना है पैसा बाजार डॉट कॉम से पैसा बाजार, Paisabazaar step up credit card बनाने के लिए, ठीक है। तो गाइज मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया हो किस तरीके से आप स्टेप अप क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैंने आपको लास्ट तक बता दिया कैसे आप इस क्रेडिट कार्ड को बनवा सकते हैं। मुझे क्रेडिट कार्ड नहीं चाहिए इसलिए मैं आपको इस क्रेडिट कार्ड को लेकर नहीं दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो, तो गाइज ये थी वीडियो पैसा बाजार डॉट कॉम पर कैसे बनवा सकते हैं आप स्टेप अप क्रेडिट कार्ड जो पैसा बाजार ने लॉन्च किया है। मुझे उम्मीद आपको वीडियो पसंद आएगी। चलिए मिलते हैं अगले एक वीडियो के साथ। अगले जितना ये वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.